हेलो गाइज, हम लोगों का प्रश्न है तीन सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड क्या है। तो चलिए तीन सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं और देखते हैं कि तीन सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर्स क्या होता है। तो देखिए इस संख्या को यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिख लिए हैं। अब इस संख्या को अभाज्य संख्या से कटाना होता है और पूरी तरह से कटा देना होता है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, तो हम देखेंगे कि यह संख्या दो से कटेगी। तो दोस्तों दो से कटने का नियम होता है, ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पर बतला रहे हैं। दो से कटने का नियम होता है, यदि जिस भी संख्या की इकाई के अंक जीरो या दो या चार या छः या आठ, यानी दोस्तों हमारा कहने का मतलब यह है, यदि इस अंक में से कोई अंक किसी संख्या का इकाई का अंक होगा तो अभी संख्या वह दो से कटती है। तो देखिए यह जो संख्या है इसका इकाई के अंक यहाँ पर एक है, तो देखिए इसमें नहीं मिल रहा है, इसलिए यह संख्या दो से नहीं कटेगी। तो अब हम देखेंगे कि यह संख्या तीन से कटेगी। तो दोस्तों तीन से कटने का नियम होता है, यदि जिस भी संख्या के अंकों का योग तीन से कट जाता है तो वह संख्या भी तीन से कट जाती है। तो चलिए इस संख्या के अंकों को जोड़ते हैं और देखते हैं तीन से कटता है। तो देखिए इस तीन में इस सात को जोड़ेंगे तो दस होगा और दस में इस एक को जोड़ेंगे तो ग्यारह होगा। तो ग्यारह जो संख्या है वो तीन से नहीं कटती है, इसलिए यह भी संख्या तीन से नहीं कटेगी। तो अब हम देखेंगे कि यह संख्या पाँच से कटेगी। तो दोस्तों पाँच से कटने का नियम होता है, ध्यान दीजिएगा, यदि जिस भी संख्या की इकाई के अंक जीरो या पाँच रहेगा तभी संख्या वो पाँच से कटेगी। तो देखिए यह जो संख्या है इसका इकाई के अंक यहाँ पर एक है, इसलिए यह संख्या पाँच से भी नहीं कटेगी। तो अब हम देखेंगे कि यह संख्या सात से कटेगी। तो हाँ दोस्तों यह संख्या सात से कट जाएगी। तो चलिए इसको सात से कटाते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर पहले तीन है तो यह तीन इस सात से छोटा है, इसलिए इस सात को भी ले लेंगे। तो तीन और सात मिलकर सैंतीस हो जाएगा। तो देखिए सात के पहाड़ा में सैंतीस नहीं आता है, इसलिए पाँच बार में पैंतीस ले जाएंगे और इस सैंतीस में से इस एक के पास दो हासिल चला जाएगा तो यह इक्कीस हो जाएगा। तो अब यह इक्कीस इस सात से तीन बार में कट जाएगा क्योंकि सतीरी के इक्कीस होता है। यहाँ पर तिरपन आ गया तो तिरपन एक अभाज्य संख्या है, इसलिए तिरपन को तिरपन से कटा देंगे तो यह एक बार में कट जाएगी। अब कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पर लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा, तीन सौ इकहत्तर बराबर, देखिए तीन सौ इकहत्तर जो यह संख्या एक बार सात से कटा है और एक बार तिरपन से कटा है, तो इन दोनों को यहाँ पर गुणे के रूप में लिखेंगे, सात गुणे तिरपन। तो दोस्तों जो यह आ गया ना, यही इस तीन सौ इकहत्तर का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर हो गया।